Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि 15 अगस्त 2019 को जो राखी का त्यौहार आ रहा है, उस दिन आप लोग अपनी राशि के अनुसार किस प्रकार राखी मना सकते हैं और कौन से कलर की राखी आप लोग अपने भाई को अप, उनकी राशि के अनुसार आप बांधें, जिससे कि आपकी भाई की जो दीर्घ आयु हो और उनकी रक्षा हो सके। राखी का त्यौहार बस आने ही वाला है और आप अपने भाइयों के लिए राखी खरीदने की सोच रहे होंगे, तो इस समय राखी खरीदते समय आप लोग कुछ बातों का ध्यान रखें। बहनें यदि भाई की कलाई पर बांधने के लिए राशि के अनुसार राखी चुनें तो यह उनके लिए बहुत शुभ होगा और भाइयों की उम्र भी लंबी होगी। तो आइए अब हम आपको बताते हैं कि राशि के अनुसार कौन से रंग की राखी आप लोग अपने भाइयों के लिए चुन सकती हैं और उन्हें पहना सकती हैं। तो मेष राशि के लिए नारंगी और लाल राखी, वृष राशि के लिए सफ़ेद और सिल्वर, मिथुन के लिए हरा, कर्क राशि के लिए गुलाबी और चमकीला सफ़ेद, सिंह राशि के लिए नारंगी, कन्या राशि के लिए हरा एवं पीला, तुला राशि के लिए नीली और सफ़ेद राखी, वृश्चिक राशि के लिए लाल और सुनहरी राखी, धनु राशि के लिए पीला कलर, मकर राशि के लिए आसमानी हल्का नीला, कुंभ राशि के लिए नीला आसमानी कलर, मीन राशि के लिए पीला और सुनहरी कलर। ये कलर की अगर आप राखी लेते हैं तो आप लोगों के जो भाई हैं उनके लिए ये काफ़ी शुभ रहेगा। साथ ही हमने और भी वीडियो अपलोड किया है जिसमें आप रक्षाबंधन वाले दिन शुभ मुहूर्त एवं pooja vidhi के बारे में जान सकते हैं। वह भी आप वीडियो देख, देखिए और हमारा channel Gyan Mantra Home Remedies को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।